और मुझे ऐसा लगा कि हम इनकी पुतली का ट्रांसप्लांट करे बिना शायद इनकी ही परत को वापस से ठीक कर सकते हैं, और ऐसा ही हमने किया और हम दोनों ही पेशेंट्स में ये करने में कामयाब हुए। विद इन थ्री डेज दोनों पेशेंट्स की पूरी पुतली साफ हो गई और रोशनी वापस आ गई।
The information shared in this video is curated from available open sources and contains my personal interpretations. This should not be confused with scientific advice or a doctor's clinical advice.
Hello everyone, मैं हूं डॉक्टर Prakhyat Roop. मैं एक्यूरा विजन क्लिनिक्स रूप नेत्रालय मेरठ में cataract, कॉर्निया और रिफ्रैक्टिव सर्जरी का स्पेशलिस्ट हूं। आंखों के इलाज की ये सारी ट्रेनिंग मैंने AIIMS New Delhi से करी है। आज मैं आप लोगों से डिस्कस करने वाला हूं कुछ ऐसी स्टोरीज जो हमारे को हमारे डॉक्टर्स पे ट्रस्ट करने के लिए या ऑपरेशन की तरफ जाने से डरा देती हैं। आप सभी लोगों ने cataract के बारे में सुना ही होगा। cataract यानी कि सफ़ेद मोतिया, जो उम्र के साथ हमारी रोशनी को धीरे धीरे धुंधला कर देता है। इसका इलाज ऑपरेशन द्वारा जो मोतिया बन गया है उसको निकाल कर उसकी जगह आर्टिफिशियल लेंस इम्प्लांट कर कर रोशनी को वापस लाके किया जाता है। ये दुनिया की one of the most commonest performed surgeries है। बहुत आम है एक मोतियाबिंद का ऑपरेशन बढ़ती उम्र के साथ बूढ़े लोगों के लिए। लगभग सारे ही डॉक्टर्स मोतिये का ऑपरेशन करते हैं। अब cataract surgery के बाद ऐसा जरूरी नहीं है कि सब कुछ बिल्कुल नॉर्मल ही रहे, कई बार थोड़े बहुत कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। ऐसे ही कुछ कॉम्प्लिकेशंस मेरे दो पेशेंट्स के साथ हुए जो मेरे पास आए काफी ज्यादा परेशान होने के बाद। क्योंकि मैं एक कॉर्निया स्पेशलिस्ट हूं तो ऐसे कॉम्प्लिकेशंस मैं आमतौर पर देखता ही रहता हूं। इन पेशेंट्स ने अपनी सर्जरी बहुत ही अच्छी जगह पर कराई, काफी पैसा भी खर्च किया और अच्छा लेंस डलवाया, लेकिन ऑपरेशन के बाद उन्होंने बताया कि उनकी नजर वापस नहीं आई और धीरे धीरे करके और धुंधली होती चली गई। थोड़े वक्त के बाद दर्द होने लगा, पानी आने लगा, आंख में चुभन रहने लगी। वो अपने डॉक्टर्स के पास वापस गए तो डॉक्टर्स उनको डिफरेंट डिफरेंट दवाइयां देते रहे और अल्टीमेटली डॉक्टर्स ने उन्हें ये कह दिया कि आपकी पुतली खराब होने लग गई है और पुतली कमजोर होने के कारण ये खराब हो गई है, इसलिए इसमें पुतली बदलने का ऑपरेशन किया जाएगा, उसके बाद ही आप ठीक हो पाएंगे। और उनको कहा कि आप किसी पुतली वाले डॉक्टर को दिखा लीजिए। पुतली के डॉक्टर को ढूंढते हुए वो लोग इंटरनेट पे गए और उन्हें मेरी वीडियो दिख गई, जो आप यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं।
जो डीमैक के बारे में थी, जिसमें हमने बताया है कि आंख की पुतली की पिछली परत कई बार खराब हो जाती है, या तो सफेद मोतिये के ऑपरेशन के बाद या जब वो कुदरती पहले से कमजोर हो, और ऐसे केसेस में उस परत को बदल के बिना कोई टांके के रोशनी को विद इन फ्यू डेज, हफ्ते के अंदर अंदर पूरी तरह से वापस लाया जा सकता है। थोड़ा सा यहाँ पर मैं रुक के बता देता हूँ डीमैक क्या होता है। इसकी डिटेल आप पूरी वीडियो में देख सकते हैं जो मैंने पहले से अपलोड करी हुई है, बट अभी मैं बहुत ब्रीफ में बताता हूँ। ये हमारी आंख है, इसके अंदर यहाँ पर एक कुदरती लेंस होता है जो सफेद पड़ने के बाद हम उसको रिप्लेस करते हैं। रिप्लेस करने के लिए हम लेंस को यहाँ पर घोलते हैं। जब हम लेंस को इस एरिया में घोल रहे होते हैं तो कई बार या तो सर्जन बहुत अच्छे ना हो या सर्जरी में कोई कॉम्प्लिकेशन हो या आंख की पुतली जेन्युइनली बहुत कमजोर हो, ऐसे में ये जो आगे की हमारी पुतली होती है इसके ऊपर जो अल्ट्रासोनिक एनर्जी है, मशीन की जो एनर्जी है, वो प्रभाव डालती है और ये पुतली के सेल्स को मार देती है, जिससे कि पुतली खराब हो जाती है। ऐसे में ये पुतली धुंधली पड़ जाने के कारण पूरी रोशनी धीरे धीरे करके कम होती चली जाती है और दर्द और तकलीफ होने लगती है। इलाज के लिए जो सबसे लेटेस्ट तरीका है ट्रीटमेंट का वो है DMEK, Descemet membrane endothelial keratoplasty, जिसके अंदर हम केवल इन सेल्स को जो खराब हो गए हैं उनको ट्रांसप्लांट कर देते हैं किसी और दान करी हुई पुतली में से लेकर, और पेशेंट की विजन वापस आ जाती है बिना कोई टांके और बिना कोई लंबे वेटिंग टाइम के। यानी कि सर्जरी बहुत असरदार होती है, तीन चार दिन में ही रोशनी को साफ कर देती है। तो जब ये पेशेंट्स मेरे पास आए तो मैंने देखा कि हाँ, इनकी पुतली कमजोर है और पुतली की जो परत है वो खराब सी लग रही है। लेकिन फिर मैंने कुछ टेस्ट करे, क्योंकि हमारा ये रिसर्च सेंटर भी है तो हमारे पास काफ़ी सारी आधुनिक मशीनें हैं, तो हमने इनके specular microscopy, O C T scans वगैरह किए और मुझे ऐसा लगा कि हम इनकी पुतली का ट्रांसप्लांट करे बिना शायद इनकी ही परत को वापस से ठीक कर सकते हैं। और ऐसा ही हमने किया। हमने दोनों पेशेंट्स को बताया कि हम पहला अटेम्प्ट एक छोटा सा प्रोसीजर करके करेंगे जिसमें आप ही की आंख की वो परत जो डॉक्टर ने बताया कि कमजोर हो गई है या ऑपरेशन के बाद अपनी जगह से हिल गई है, हट गई है, उसको ही हम वापस लगा देंगे। और हम दोनों ही पेशेंट्स में ये करने में कामयाब हुए। विद इन थ्री डेज दोनों पेशेंट्स की पूरी पुतली साफ हो गई और रोशनी वापस आ गई। ऐसे में हम ट्रांसप्लांट प्रोसीजर के कॉस्ट से, जो कि काफी एक्सपेंसिव होता है, उससे भी बच गए। एंड जो पेशेंट की अपनी पुतली है वो गारंटीड है कि जिंदगी भर काम करेगी।
जबकि जो ट्रांसप्लांट है, अगर हम डीमेक करें तो वो अट्ठानवे टू निन्यानवे परसेंट सक्सेसफुल होगा, और अगर हम टांके वाला ट्रांसप्लांट करेंगे तो वो तो पचास साठ परसेंट ही सक्सेसफुल होगा। तो यहाँ पर एक छोटा सा हमारा जो इंट्यूशन था, हमने जो टेस्ट करके, छोटे से टेस्ट करके पता कर लिया कि ये इनकी पुतली काम कर सकती है, और एक माइनर प्रोसीजर, मात्र दस मिनट का प्रोसीजर करके हमने उनकी उसी पुतली को वापस ठीक कर दिया। मैं चाहता हूं कि आप सब लोग ये बात समझें और अपने सारे दोस्तों को, अपने फ्रेंड्स को, फैमिली मेंबर्स को बताएं कि आंखों की जो भी कॉम्प्लिकेशंस हैं उनको मैनेज किया जा सकता है, बस समय पर और सही जगह पर पहुंचने की बात है। I hope आप सब लोगों को इससे थोड़ा सा हौसला मिलता है कि जो प्रोसीजर्स, जो चीज़ें लोग कह देते हैं कि आपकी आंख चली गई, आंख डैमेज हो गई, दो दो महीने से तीन महीने से घूम रहे थे इधर उधर, परेशान थे, वो ठीक की जा सकती हैं। आपको बस सही स्पेशलिस्ट के पास पहुंचने की ज़रूरत है। Thank you.